हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम जा रहे हैं bachi Hui mithaai से कुछ एक नई रेसिपी बनाने। बहुत सारी दिवाली में मिठाई आती है तो बच जाती है, तो हम चाहे तो उसकी एक नई रेसिपी बना सकते हैं। तो इसलिए हमने बची हुई दो तीन मिठाई ले ली है। आप कोई भी मिठाई ले सकते हैं। मैंने ये मिठाई ली है, इसे हम एकदम से मिक्स कर लेंगे। दो तीन मिठाई है, पूरा अच्छी तरह से चम्मच से प्रेस करते हुए दबाते हुए उसे एक मस्त बैटर बना लेंगे। फिर उसके अंदर हम डालेंगे कद्दूकस किया हुआ दो चम्मच गरी, गरी का चूरा, उसको भी हम अच्छी तरह से उसके अंदर मिक्स कर लेंगे। मिठाई वैसे मीठी होती है, इसलिए हमें उसमें शक्कर वक्कर कोई चीज़ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लेंगे आटा, उसे हम मोयन करके रख देंगे और उसके बाद उसे हम अच्छी तरह से मसलते हुए सान लेंगे। हमें इसमें आटा लगाना है, जैसे हम लगाते हैं उसका नमक पारा का आटा, उसमें नमक रहता है, लेकिन हम इसमें नमक नहीं डालेंगे। खस्ता वाला आटा लगाते उस तरह हम आटा लगा लेंगे। उस आटे की हम लोई बना लेंगे। जितनी बड़ी हमें रोटी बनानी है उतना बड़ा हम आटा ले लेंगे। उस आटे में हम मैदा लगाकर उसे बेल लेंगे अच्छी तरह से। वैसे आप इसे मैदे से भी बना सकते हैं, मगर मैं मैंने इस आटे को मैदा और आटा दोनों मिक्स करके बनाया है, क्योंकि मैदा बहुत नुकसान करता है हमें, इसीलिए हम मैदा और आटा जब मिक्स करके बनाते हैं कोई भी चीज़ तो वो हमें वो हजम हो जाता है अच्छे से। और मैदा वैसे भी बहुत नुकसान करता है, अगर किसी को नहीं नुकसान करता है आप पूरा मैदे का भी आटा ले सकते हैं। अब हम बड़ी सी एक रोटी बना के बेल लेंगे और फिर उसे किसी भी सांचे से, ढक्कन से उसे काट लेंगे गोल गोल। आप बड़ा बड़ा भी काट सकते हैं। मैंने इतने छोटे छोटे बनाए क्योंकि मैं जो बनाने जा रही हूँ उसे मुझे छोटा ही छोटा बनाना है, इसलिए मैंने छोटा ढक्कन लिया है। उसको हम अच्छी तरह से गोल गोल करके सारे काट लेंगे और फिर जो एक्स्ट्रा है उसे निकाल लेंगे। फिर उसे हम फिर से बेल के बना लेंगे बाद में। अब देखो हमारा कट गया है। अब हमने जो बैटर बनाया था मिठाई का उसको हम इसके अंदर भरेंगे। अब भरने के बाद उसे हम प्रेस करते हुए अंदर से बंद कर देंगे और उसे हम एक शेप दे देंगे गुजिया की तरह। तो हम कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो हमने ये एकदम सिंपल सा, और आप अगर बड़ा बनाते हैं तो आपके पास जो सांचा होता है उसमें रख के और उसमें उसके नाप से भी बना सकते हैं, मगर मुझे छोटे-छोटे बनाने थे इसलिए मैंने हाथ से ही उसका गुजिया का शेप दे दिया है।
अब दूसरा भी इसी तरह हम भर लेंगे। भरने के बाद इसे हम दूसरा, जैसे हम मोमोज़ की तरह भी इसे बना सकते हैं, इसका हम समोसा बना सकते हैं, मतलब कोई भी डिज़ाइन गोल बॉल्स बना सकते हैं। गाइस, ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, आप एक बार ट्राई करके देखें। मिठाई तो हम लोग बहुत खाते हैं, लेकिन मिठाई के साथ इस नई रेसिपी को भी आप ट्राई करके देखें। त्यौहार में बहुत सारी मिठाइयाँ आती है, मिठाई खा खा के लोग बोर हो जाते हैं, इसलिए नई रेसिपी बनाएंगे तो ये अच्छा भी लगेगा और खाने में भी अच्छा लगता है। इसी तरह हम सारे मतलब सारे उसमें बना के हर डिज़ाइन का इसी तरह करते हुए हम जितने भी हैं सब बना लेंगे। देखो ये बन गया है, ये मोमोज़ की तरह हमने बनाया है। फिर हम उसे फोक से चम्मच के उससे किनारे को दबाते हुए उसमें हम सांचे वाला डिज़ाइन डाल देंगे। कोई बता नहीं सकता कि ये सांचे का नहीं बना है, ये देखने में यही लगेगा कि हमने इसे सांचे से ही बनाया है। अब ले लेंगे हम एक बर्तन, उसमें डालेंगे हम शक्कर। पहले हम डालेंगे उसमें एक कटोरी पानी, फिर उसमें डालेंगे हम एक डेढ़ कटोरी शक्कर डालेंगे उसके अंदर हम हम उसमें चाशनी बनाएंगे। हमें सिर्फ चिपचिपाती हुई चाशनी बनानी है, ज़्यादा कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है हमें। अब हम चाशनी को बनने देंगे। थोड़ा सा शक्कर गल जाए तो इसे हम छान लेंगे, इसमें कचड़ा है शक्कर में। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम डालेंगे घी, पिघला हुआ घी डालेंगे, रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं हम। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए, उसके अंदर हम डालेंगे गुजिया और सारे गुजिया उसके अंदर डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा आंच धीमा कर देंगे, क्योंकि अगर तेज़ आंच होगी तो फिर ये जल्दी से लाल हो जाएंगे और अच्छी तरह से पकेंगे नहीं। तो थोड़ा सा धीमा आंच कर देंगे मीडियम, और उसके ऊपर हम इसे पकने देंगे और लाल होने तलक इसे तलेंगे। इसी तरह हम सब जितनी भी गुजियाँ हैं उनको सबको इसी तरह ब्राउन सुनहरा होने तलक तलेंगे। सारे बाकी बचे हुए भी इसी तरह डाल के हम सब तल लेंगे।
दोस्तों, आप भी इसे बनाओ, बनाकर देखो कि यह किस तरह बनता है। यह खाने में सही में बहुत अच्छा लगता है। तो अब हम देखते हैं कि हमारी चाशनी पक गई है कि नहीं। तो हम इसमें थोड़ा सा हल्का सा येलो कलर डालेंगे। थोड़ा सा वाइट वाइट चाशनी रहती है तो नहीं अच्छी लगती जैसे दिखने में। इसमें थोड़ा सा कलर डाल देंगे तो ये लुक वाइज अच्छा भी लगने लगेगा। अब हमारी सारी गुजिया तल के तैयार हो गई है। हम इसे चाशनी में डालेंगे। तो अभी मैंने धीमा आंच पे गैस चालू रखा है और उसमें हमने सारी गुजिया डाल दी है। और डालने के बाद हम ढक्कन बंद करके गैस बंद कर देंगे और फिर उसे एक बाउल में निकाल लेंगे और थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट ऊपर से डाल देंगे। मैंने बादाम डाला है काट के, आप कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, पिस्ता, काजू, कुछ भी। तो देखने में तो ये अच्छा लग ही रहा है। दोस्तों, ये खाने में भी बहुत टेस्टी था। तो आपको I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो आप भी इसे बनाएं घर पर और सबको खिलाएं और अपने कमेंट शेयर करें मेरे साथ कि आपका कैसा बना। और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो मेरी तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं, मैंने और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियो डाल के रखी है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।